Hey what's up guys, this is Sanjeev and welcome back to again my YouTube channel. So guys, आज की इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे लोन एप्लीकेशन का रिव्यू करके दिखाने जा रहा हूँ जो कि बढ़िया एप्लीकेशन है, कम डॉक्यूमेंट्स में लोन दे देता है। अगर आपको लोन चाहिए तो वीडियो पूरा आखिरी तक देख लेना। अगर आप हमारे चैनल पर नए होगे चैनल को सब्सक्राइब कर देना, बेल आइकन को प्रेस कर देना। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करना, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना। साथ ही में गाइस, लोन लेने से पहले कुछ बातों का ज़रूर ध्यान रखिएगा। अगर आप लोन का टाइम टू टाइम रिपेमेंट कर सकते हो, समय से लोन का ईएमआई चुका सकते हो, तभी लोन के लिए अप्लाई करना, तभी लोन लेना। सही में कोई इमरजेंसी होगा, आपको पैसों की ज़रूरत होगी, तभी लोन लेना। और कोई भी लोन एप्लीकेशन आपको लोन देने से पहले आपसे एक भी रुपया मांगे, प्रोसेसिंग फ़ीस या फिर सिक्योरिटी मनी के नाम पे तो बिल्कुल मत देना, ठीक है। तो चलो दोस्तों, फटाफट से इस लोन एप्लीकेशन का रिव्यू करके मैं आपको दिखा देता हूँ। तो चलिए दोस्तों, वीडियो शुरू करते हैं। सो गाइज, आज के इस वीडियो में मैं इसी एप्लीकेशन का रिव्यू करने वाला हूँ। बहुत ही बढ़िया एप्लीकेशन है। प्रोसेसिंग फ़ीस मिनिमम बीस रुपये, मैक्सिमम एक सौ बीस रुपये, ठीक है। यहाँ पे जीएसटी भी है। और यहाँ पे देख लीजिए, मिनिमम इंटरेस्ट रेट महीने का एक परसेंट और मैक्सिमम तीन परसेंट है। और यहाँ पे minimum APR annual percentage interest rate बारह परसेंट मिनिमम है, मैक्सिमम छत्तीस परसेंट है। टेन्योर मिनिमम सिक्सटी वन डेज़ का बनाएगा, मैक्सिमम वन ट्वेंटी डेज़ तक का बनाएगा, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो। यहाँ पे थोड़ा सा और नीचे चलेंगे तो यहाँ पे इन्होंने एग्जांपल देके भी समझाया है भैया कि कितने का लोन लोगे। अगर मान लो आप एक हज़ार का लोन लोगे तो छत्तीस परसेंट पर एनम का इंटरेस्ट रेट लगेगा, साठ दिन के लिए लोन मिलेगा, इतना प्रोसेसिंग फीस लगेगा, इतना जीएसटी लगेगा। यहाँ पे इन्होंने देख लीजिएगा, इस साफ साफ बताया हुआ है कि यहाँ पे आपको मिनिमम दस हज़ार रुपये तक का मैक्सिमम लोन मिल जाएगा, ठीक है। मिनिमम नहीं, मैक्सिमम दस हज़ार रुपये तक का लोन मिल जाएगा, ओके। यहाँ पे बहुत ही ईजी आपको लोन मिल जाता है कुछ ही मिनटों में आपको, ठीक है। एप्लीकेशन को डाउनलोड करना है, Aadhaar card PAN card selfie डालना, मोबाइल नंबर डालना, एप्लीकेशन डाउनलोड करने के बाद ओटीपी आएगा वो डालना, Aadhaar card PAN card selfie डाल के लोन के लिए अप्लाई कर देना। तीन चार स्टेप में आपको लोन मिल जाएगा, ठीक है। बाकी गाइस यही एप्लीकेशन था। ऐप परमिशन की बात करें तो camera, location, microphone, phone, SMS, storage, other सबका आपको परमिशन देना पड़ेगा, देन आपको ये एप्लीकेशन लोन देगा। वैसे तो एनबीएफसी रजिस्टर्ड एप्लीकेशन है, सारे बड़े सिटीज़ में लोन देता ही होगा, बट एक बार आप लोन के लिए अप्लाई करके चेक कर लेना आपके सिटी में लोन देता है कि नहीं देता है। इस एप्लीकेशन में कोई भी बैंक स्टेटमेंट आपको नहीं देना है, कोई सैलरी स्लिप नहीं देना है, सिर्फ ओनली आपके Aadhaar card PAN card selfie से लोन मिल जाएगा। मेरे एक फ्रेंड को कुछ महीना पहले लोन मिला था, मैं वीडियो बना के भी आप सभी लोगों को दिखाया था, मेरे चैनल पर वो वीडियो है, आप जाके चेक कर सकते हो। काफ़ी बढ़िया लोन एप्लीकेशन है, ठीक है। लेकिन हाँ, वही मोबाइल नंबर डालना जो आपके बैंक में रजिस्टर्ड है और फिर ओटीपी आएगा डालना, अपना केवाईसी करना, ठीक है। लेकिन वही मोबाइल नंबर डालना जो आपके बैंक में रजिस्टर्ड है, उसका ट्रांजेक्शन थोड़ा बहुत ठीक ठाक है, महीने में दस पंद्रह हज़ार का ट्रांजेक्शन अगर आप कर लेते हो तो डेफिनेटली आपको ये एप्लीकेशन लोन दे देगा। अगर नहीं भी ट्रांजेक्शन है फिर भी वही मोबाइल नंबर डालना जो आपके बैंक में है और वो आप रेगुलर बैंक यूज़ करते हो, ठीक है। उस बैंक में आपका अकाउंट चालू है, बंद नहीं है, मोबाइल नंबर डालना, ओटीपी वगैरह डाल के लॉगिन कर लेना।
ठीक है, Aadhaar card, PAN card, selfie वगैरह डालना, नॉर्मल कुछ ही स्टेप में आपको लोन मिल जाएगा। अब मैं इसका आपको नाम बताता हूँ, इसका नाम है पॉकेटली। पॉकेटली लोन एप्लीकेशन का नाम है, 3.5 की रेटिंग है, 1 मिलियन प्लस इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स हैं। 3.5 की रेटिंग है, 1 मिलियन प्लस इस एप्लीकेशन के डाउनलोड्स हैं। गाइस यहाँ से नीचे से सी ऑल रिव्यूज़ हो जाएगा, सी ऑल रिव्यूज़ करके रिव्यूज़ वगैरह जरूर पढ़ लेना, रेटिंग वगैरह देख लेना, देन आप लोन के लिए अप्लाई करना। ठीक है, बाकी अगर इससे लोन ना मिले तो मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक और अच्छा एप्लीकेशन आपको मिल जाएगा जिसका नाम है true balance. True balance application में दो तरीके के लोन मिलते हैं, एक लेवल अप लोन, एक कैश लोन। अगर आप कैश लोन लोगे तो हो सकता है वहाँ पे आपको बैंक स्टेटमेंट देना पड़े, क्योंकि ट्रू बैलेंस एप्लीकेशन स्टार्टिंग में ही आपको कैश लोन ज़्यादा ऑफर करता है, दैट्स वाई आपसे बैंक स्टेटमेंट लेता है। लेकिन दोस्तों अगर आपके पास बैंक स्टेटमेंट नहीं है तो आप ट्रू बैलेंस एप्लीकेशन का दूसरा वाला लोन ले सकते हो जिसको लेवल अप लोन बोलते हैं। लेवल अप लोन आपको स्टार्टिंग में कम मिलेगा, लेकिन जैसे जैसे आप लोन का रिपेमेंट करते जाओगे आपका लेवल बढ़ता जाएगा। टोटली ग्यारह लेवल होते हैं, जैसे ही आप ग्यारहवें लेवल पे पहुंचते हो मैक्सिमम एक लाख रुपए तक का लोन ले सकते हो। ठीक है, सबसे अच्छी बात, अगर आपका थोड़ा बहुत सिबिल स्कोर कम है, थोड़ा बहुत खराब है, फिर भी आपको मिनटों में true balance application level up loan दे देता है। हालांकि गाइज मैं आपको बता दूं, ये एप्लीकेशन का लिंक मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, अगर आप मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के दिए लिंक से डाउनलोड करते हो और लोन के लिए अप्लाई करते हो तो बहुत ज़्यादा चांस है आपको लोन मिलने का। सो गाइज लिंक है मेरे इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ट्रू बैलेंस एप्लीकेशन का, डाउनलोड करो, लोन के लिए अप्लाई करो। अगर आपको लोन चाहिए तो इस एप्लीकेशन से अगर आपको लोन ना मिले, पॉकेटली पॉकेटली से लोन ना मिले तो आप ट्रू बैलेंस से लोन डेफिनेटली ले सकते हो। थोड़ा सा इंटरेस्ट रेट ज़्यादा है ट्रू बैलेंस एप्लीकेशन का, बट गाइज आपको मिनटों में लोन मिल जाता है। तो गाइज बस यही था आज के इस वीडियो में। आई होप गाइज आप लोगों को वीडियो पसंद आएगा। वीडियो पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना, बेल आइकन को प्रेस करना। चलिए जी मिलते हैं किसी और नेक्स्ट यूजफुल वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम भाई लोग।